चलिए जानते हैं cathode Ray tube experiment के बारे में। यह एक ट्यूब है जिसके ऊपर एक वैक्यूम पाइप लगा है, जिसकी सहायता से ट्यूब के अंदर की हवा निकाली जा सके और फिर बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल को ट्यूब के कैथोड पॉइंट से और बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल को ट्यूब के एनोड पॉइंट से जोड़ दिया जाता है। अभी देखने पर ट्यूब के अंदर कुछ नहीं होता दिख रहा है, लेकिन जब वैक्यूम पाइप से ट्यूब के अंदर की हवा निकालकर ट्यूब के अंदर का प्रेशर 0.0001 mmHg पर सेट किया जाता है और फिर बैटरी से 10 से 20 किलो वोल्ट वोल्टेज अप्लाई किया गया, तो ट्यूब के कैथोड पॉइंट से कुछ लाइट रेज निकली, जिन्हें ट्यूब के कैथोड पॉइंट से निकलने की वजह से कैथोड रेज नाम दिया गया। अब ये कैथोड रेज एकदम सीधी लाइन में एनोड पॉइंट की तरफ अट्रैक्ट होती नजर आती है, जिससे ये पता चलता है कि इन रेज में नेगेटिव चार्ज मौजूद होता है। उसके बाद इन कैथोड रेज के बीच एक व्हील को रखा गया। थोड़ी देर बाद व्हील घूमने लगता है, जिससे यह पता लगा कि इन रेज में थोड़े पार्टिकल है और उनमें किनेटिक एनर्जी मौजूद है, जिसकी वजह से व्हील घूम रहा है। कैथोड रेज इलेक्ट्रिक फील्ड की मौजूदगी में पॉजिटिव प्लेट की तरफ अट्रैक्ट हो गई, जिससे यह कॉन्फर्म हो गया कि कैथोड रेज में नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स हैं, जिसका नामकरण करते हुए सर JJ थॉम्सन ने उन्हें electron कहा। ऐसे हुई electron की खोज। दुनिया में सबसे पहले खोजा गया सब एटॉमिक पार्टिकल।